हेलो एवरीवन, तो मैं फिर से आ चुका हूँ आप लोगों के बीच में अपने उसी पुराने टॉपिक को लेकर, narration को। पिछले क्लास में हमने narration के इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने पढ़ा कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो तरीके का होता है, एक होता है ओपन एंडेड, एक होता है क्लोज एंडेड। ओपन एंडेड हम उसे कहते हैं जिसका जवाब आप जो है यस या नो से दे सकते हैं, ठीक है। यानी कुल मिला कह सकते हैं कि एक तरीके से जिस सेंटेंस में पहले हम हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप क्वेश्चन वाले वर्ड का इस्तेमाल करना शुरू करेंगे जैसे व्हाट, व्हेन, वेयर, वाई, तो वो हो जाते हैं डबल इंट्रोगेटिव या फिर ओपन एंड, सॉरी हाँ क्लोज एंडेड हो जाते हैं, ठीक है, क्लोज एंडेड हो जाते हैं। तो जो ओपन एंडेड के हमने क्वेश्चन किए थे उसी पे लेकर हम लोग क्या करने वाले हैं, प्रैक्टिस करने वाले हैं इस वीडियो में, क्योंकि हमने बता रखा कि आपको अच्छे इंग्लिश सीखना हो, मैथ सीखना हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, सबसे बेहतर तरीका है लर्निंग का प्रैक्टिस। तो इस वीडियो हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे और टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, और हम लोग फटाक फटाक से ढेर सारे क्वेश्चन अटेंड करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ आपका, Suman says to you, Suman says to you are you sad. तो ये आपका यहाँ से पता चला कि सेंटेंस किसमें है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। तो ये तो चेंज होगा, ये चेंज होगा क्यों, क्योंकि हमें चाहिए लिसनर इसके लिए, तो लिसनर तो हमारे पास है, तो डाउट नहीं है, इसे हम चेंज करते हैं। तो आपका हो जाए क्या, सुमन टेल्स यू, यहाँ तक तो हो गया बेसिकली। आगे हम लगाएंगे क्या, सो पहली गलती, यही गलती आप भी करते हैं जैसे मैंने गलती की, ठीक है। हमें क्या करना है, इसको से को टेल में नहीं बदलना है, क्यों, पीछे हमने पढ़ा रखा है। रीजन क्या होता है, हम एक बार जो चीज़ हमारे माइंड में बैठ जाता है वही चीज़ हम लेकर चलते रहते हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे इस चीज़ को, तो ये लिखा हुआ है इंटरोगेटिव में। अगर इंटरोगेटिव में लिखा है तो मुझे क्या चाहिए, मुझे यहाँ पे से को, मुझे यहाँ पे से को टेल में नहीं बदलना है, बल्कि बदलना किसमें है, आस्क में, ठीक है। तो हमें यहाँ पे चेंज करना किसको, आस्क में, यू, ये हो जाएगा सुमन आस्क यू। अब हमने ये बता रखा आपको कि जो अभी आपका कंजंक्शन के बाद, कंजंक्शन के बाद जो भी आगे सेंटेंस होगा वो असर्टिव में होता है, अफर्मेटिव में होता है हमेशा, ठीक है। दूसरा सवाल है, क्या यहाँ पे इंट्रोगेटिव को हटाकर दैट लगा दें, इंट्रोगेटिव को हटाकर दैट कंजंक्शन को लगा दें, तो नहीं सर, हमने बता रखा है यहाँ पे आपको अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो अप्लाई करना है या तो इफ या फिर वेदर, इनमें से किसी एक को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम लगा देते हैं क्या, इफ। हमें चाहिए क्या इसे असर्टिव बनाना है, क्या टेंसेस का चेंज होगा, नहीं सर, क्योंकि ये पास्ट में होना कंपलसरी है, तो इसे सब्जेक्ट बनाएंगे, लेकिन ये चेंज होगा अकॉर्डिंग टू किसके, लिसनर के। तो यू यहाँ पे भी है, यू यहाँ पे भी है, तो कोई चेंजेस नहीं होगा, ये हो जाएगा ऐसे आपका यू, यू के साथ आर ही आएगा, बाकी तो आपका ऐसी है। अब आपको क्वेश्चन मार्क नहीं लगाना है।
नेक्स्ट में क्या है, I say to mother have you cooked the rice. तो सर ये आपका आई होगा, मदर लिसनर है तो ये चेंज होगा, लेकिन किसमें, आस्क में। आई आस्क मदर, हमें लगाना इफ या वेदर, चलिए लगा लेते हैं इफ, छोटा सा है। अब क्या टेंसेस में चेंजेस होंगे? नहीं, क्योंकि यहाँ पे किस, किसमें है, ये आपका प्रेजेंट टेंस में है, तो उधर चेंजेस नहीं होगा। लेकिन हाँ, हमें इसे बनाना है सब्जेक्ट। यहाँ पे आपका लिसनर कौन है, ये आपका you second person है, लिसनर के अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो मदर की वजह से क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी, और जब सी हो गया तो हैव ना होगा क्या हो जाएगा, हैज। बाकी चीज़ें आपकी वैसे ही रहेंगी, कोई चेंजेस नहीं करने आपको। नेक्स्ट में लिखा है I say to you have you pen. तो सर लिसनर है हमारे पास, तो ये चेंज होगा, तो हो जाएगा आई आस्क you. That तो लगाना नहीं हमें, चलिए यहाँ पे वेदर लगा लेते हैं। अब चाहे तो इफ लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन के अकॉर्डिंग सेम चीज़ है तो वही रहेगा। यू, यू के साथ आएगा have a pen. Next one देखते हैं, लिखा हुआ uncle said to me does Sheetal study. ये आपका देख रहे हैं किसमें है, पास्ट टेंस में, यानी आगे का टेंस भी चेंज हो करना है हमें। पहले तो ये चेंज करेंगे क्योंकि हमारे पास लिसनर है, तो हो जाएगा आपका क्या, अंकल आस्क्ड मी। दैट तो लगाना नहीं है, क्या लगाना है, इफ या वेदर। शीतल बनेगी सब्जेक्ट, तो सर शीतल, ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट एंड डेफिनेट, तो किसमें जाएगा, पास्ट में जाएगा। तो हमें असर्टिव बनाना है, तो हमें तो अब हेल्पिंग वर्ब चाहिए नहीं, क्योंकि पास्ट एंड डेफिनेट में अगर आप अफर्मेटिव बना रहे हैं तो उसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं चाहिए। हाँ सेकंड फॉर्म चाहिए तो स्टडी के सेकंड फॉर्म लगा देते हैं सर, स्टडी। इस तरीके से आप जो है ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो आपको पहले करना क्या है, जब ये सेंटेंसेस आपके सामने आते हैं तो आप वीडियो को पॉज कीजिए और सेंटेंसेस को पहले आप खुद बनाइए अपनी कॉपी में। उसके बाद जब मैं, मैं बनाऊंगा तो उसके बाद आप उसको मैच कराना है, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं इनको। फर्स्ट सेंटेंस लिखा है I said to the man to teach English. Listener हमारे पास है तो ये चेंज होगा, होगा तो हो जाएगा आई, लेकिन इंट्रोगेटिव है तो यहाँ पे लगाना है आपको आस्क्ड the man. That तो लगाना नहीं, लगाना है तो इफ या फिर वेदर, छोटा सा है इफ ही लगा लेते हैं। ये टेंस चेंज होगा, चेंज होगा। रिपोर्टिंग में पास्ट में तो टेंस चेंज होगा। सब्जेक्ट किसके अकॉर्डिंग, मैन के अकॉर्डिंग, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ही। कौन सा टेंस है, पास्ट एंड प्रेजेंट एंड डेफिनेट, तो जाएगा किसमें, पास्ट एंड डेफिनेट में। अगर असर्टिव, हमने बता रखा है कि इसके बाद जो भी कंजंक्शन लगेगा उसके बाद में असर्टिव में ही रखना है। अगर असर्टिव रखना है आपको, अफर्मेटिव रखना है आपको, तो करना क्या होगा कि हमें प्रेजेंट टेंस में जाना है, जब प्रेजेंट सॉरी पास्ट टेंस में जाना है, और पास्ट टेंस में जो है जब अफर्मेटिव बनाते हैं तो हमें सेकंड फॉर्म चाहिए। तो यहाँ क्या हो जाएगी, टीच का सेकंड फॉर्म लगा देते हैं, टॉट। बाकी चीज़ तो आपकी ऐसे ही रहेगी, हेल्पिंग वर्ब तो आनी नहीं है क्योंकि हेल्पिंग वर्ब तब आएगी जब इसकी निगेटिव फॉर्म आएगी। नेक्स्ट वन लिखते हैं, <laughs> देखते हैं, यू सेड टू मी, हमारे पास लिसनर है तो चेंज होगा, you asked me if, ये डिड आपका किस टेंस में है, पास्ट टेंस में, पास्ट एंड डेफिनेट में है, तो चेंज होगा। हमारा रिपोर्टिंग वर्ब टेंस पास्ट में है तो उधर वाला भी चेंज होगा, तो किसमें जाएगा, पास्ट परफेक्ट में जाएगा। तो सब्जेक्ट ले हमारे ले लेते हैं, क्या सब्जेक्ट कोई नाम है तो इसे चेंज तो करना नहीं है। अब पास्ट परफेक्ट में जाएगा तो मुझे चाहिए हेल्पिंग वर्ब, क्या हो जाएगी, हैड। आगे जैसे बढ़ेंगे तो ईट का मुझे थर्ड फॉर्म चाहिए, क्या हो जाएगा सर, ईटन। बाकी कोई चीज़ चेंज करनी है या नहीं है आप देख लीजिए। लास्ट हमने बता रखा है कि टेंसेस के अलावा दो चीज़ और चेंज होती है, क्या, एक टाइम, दूसरा नियरनेस। ऐसे बस जो टाइम को दिखाते हैं उन्हें चेंज करना है, और दूसरी चीज़ ऐसी चीज़ जो नियरनेस दिखाती है, जैसे दिस, दीज, इनको भी चेंज करना है, ठीक है। नियरनेस को क्या कर देते हैं, डिस्टेंस में चेंज कर देते हैं। तो लास्ट का क्या होता है, the previous, the previous, the previous Sunday, ठीक है। अच्छा एक सवाल आपसे पूछा जाए, आपसे पूछा जाए लास्ट पेन, अगर ये लिखा हुआ मिले तो क्या करेंगे इसे आप? तो अगर आपको दिखा हुआ लास्ट पेन तो इसको, इसको आप गलती से चेंज मत कर देना, ये चेंज नहीं होगा, क्योंकि हमने बता रखा है चेंजेस टाइम के साथ जुड़ा होगा तो करना है, या तो टाइम के साथ है फिर ऐसा कोई वर्ड जो नियरनेस दिखा रहा हो। ये क्या टाइम दिखा रहा है, नहीं ना, तो ऐसे गलती मत करना। नेक्स्ट में कहता है टीचर सेड, लिसनर तो है नहीं तो हमें इसे चेंज करना नहीं, इसे ऐसे ही रखना है। तो क्या हो जाएगा, the teacher, the teacher said, the teacher said. आगे जैसे हम बढ़ेंगे तो हमारे पास क्या है, इंट्रोगेटिव है, तो हम लगा लेते हैं क्या कंजंक्शन, इफ। उसके बाद इसे में चेंज करना है असर्टिव में, तो यू किसके अकॉर्डिंग, तो कुछ है नहीं, तो आप कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं। अब यहाँ मामला बिगड़ जाएगा आपका, ध्यान से देखिए। यहाँ पे आपका जो यू है ये चेंजेस तो होगा, श्योर चेंज होगा, तो इसके लिए हमें कंपलसरी क्या लिसनर, तो जब कोई लिसनर आपको ना मिले तो आप अपने से अज्यूम कर लीजिए। हमने बता रखना अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में होते हैं आप तो वहाँ पे ऑप्शन दिए होते हैं, तो जिसमें ऑप्शन में रहेगा आप वहाँ से चूज कर सकते हो उसे।
द टीचर, अब यहाँ पे हो जाएगा क्या, आस्क्ड, चलिए मी मान लेते हैं, ठीक है। आगे हो जाएगा आपका क्या, इफ। अब हम चेंज करेंगे तो यू, यू किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, लिसनर के मुताबिक। तो यहाँ क्या हो जाएगा, आई। पास्ट इंडेफिनिट में है तो किसमें जाएगा, पास्ट इंडेफिनिट में है तो जाएगा किसमें, परफेक्ट में जाएगा। तो आई के साथ क्या लगेगा, हैड, बाय का third form bought the books. Next में कह रहा है कि रहीम सेड, कहीं पे यू तो है नहीं, उधर तो कोई चेंजेस नहीं होगा, तो इसे हम ऐसे रखेंगे, रहीम सेड इफ। चेंजेस होगा, चेंजेस होगा क्योंकि ये पास्ट में है, तो दे तो आपका थर्ड पर्सन प्रोनाउन है, तो ये तो चेंजेस ही नहीं होगा। अब हैड लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट में है, तो मैं जाना परफेक्ट में। कम नियरनेस दिखाता है तो थर्ड फॉर्म लगाएंगे, कम का go third form. Here nearness दिखाता है तो क्या लिखेंगे, हियर का देयर। यस्टरडे, ये भी आपको क्या है, टाइम दिया, तो चेंज करेंगे द, uh, प्रीवियस डे या फिर द, uh, बिफोर डे। चलो प्रीवियस डे लिख देते हैं, द प्रीवियस डे। इस तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग क्या कहते हैं, इन सेंटेंसेस को ट्रांसफॉर्म करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस लिखा है brother said to us should they miss the train. तो आपके पास लिसनर है तो उसे चेंज करना है, तो क्या हो जाएगा ये आपका ब्रदर आस्क्ड अस, दैट तो लगाना नहीं है, लगाना क्या हमें इफ या वेदर। दे चेंज होगा नहीं क्योंकि थर्ड पर्सन प्रोनाउन है। असर्टिव बनाने के लिए हमें सब्जेक्ट कैसे बनाना पड़ेगा, दे, इसमें कोई चेंजेस होगा, शुड तो पहले से ही पास्ट में इसके मुताबिक, तो यहाँ पे सेल का शुड तो होता नहीं, अब शुड का कोई लास्ट में ले जा, ले जाना नहीं है, इसे तो ऐसे ही रखना है, बाकी सारी चीज़ें वैसे देखना है। They should miss the train. Next one क्या है, the teacher said to us have you seen tiger in the zoo. तो द टीचर, द टीचर लिसनर है तो चेंज होगा किसमें, आस्क्ड में। दैट, दैट नहीं लगाना है, क्या लगाना है हमें, इफ या फिर वेदर, तो हो जाएगा इफ। सब्जेक्ट किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, लिसनर के, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे वी, ये आपका पास्ट में है तो ये भी चेंज होगा, ये प्रेजेंट परफेक्ट है तो किसमें जाएगा, पास्ट परफेक्ट में। We had seen tiger in the zoo, in the zoo.
नेक्स्ट वन कह रहा है you said to his sister was Vikas learning in the morning, तो इधर हो जाएगा you asked his sister if Vikas, third person pronoun है तो कोई चेंजेस होगा नहीं, थर्ड पर्सन है नाउन है, ठीक है, तो ये चेंज तो होने वाला नहीं है, लेकिन ये हमें असर्टिव बनाने के लिए इसे बनाना पड़ेगा क्या, सब्जेक्ट। वॉज चेंज होगा, टेंस तो चेंज होगा क्योंकि ये आपका पास्ट में है, तो ये वॉज है तो वॉज का हमने बता रखा क्या होगा, हैड बीन, हैड बीन, बाकी चीज़ें आपकी ऐसे ही रहेगी, running in the morning. Next में कह रहा है I said to the man can you build a house, तो सर चेंज कीजिए, I asked the man, इधर हो जाए क्या इफ, ये बनेगा आपका सब्जेक्ट, लेकिन ये चेंज होगा किसके अकॉर्डिंग, द मैन के अकॉर्डिंग, क्या हो जाएगा ही, क्या टेंस चेंज होगा, हाँ चेंज होगा, कैन का हो जाएगा क्या कुड, कैन का कुड, बाकी चीज़ें आपकी ऐसी ही रहेंगी, ये बदलने वाला नहीं है आपका। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं आगे इन सेंटेंसेस प्रैक्टिस करते हैं। तो फर्स्ट लिखा I said to him do you know the man, तो इधर हो जाएगा क्या I asked. आपको बता दें यहाँ पे आस्क की जगह पे आप इंक्वायर्ड भी लगा सकते हैं, इंक्वायरी मतलब सब पूछताछ करना ना, खैर इसके बाद हम लोग बाद में बात करेंगे, ठीक है, अभी आप आस्क पे ही रहिए। I asked him if या फिर वेदर लगा लीजिए, अब यूज है किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, लिसनर के अकॉर्डिंग, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ही, टेंस चेंज होगा, हाँ सर चेंज होगा, क्योंकि reported speech हमारा किसमें है, रिपोर्टिंग वर्ब किसमें, पास्ट में है, तो ये प्रेजेंट में तो जाए किसमें, पास्ट में, तो नो, नो का सेकंड फॉर्म लगेगा, क्या हो जाएगा न्यू द मैन, बाकी सेंटेंस आपका सही है। सेकंड वन कहता है I said to Manish did you see our house, oh sorry cow, तो हो जाएगा sir I asked Manish चलिए यहाँ पे वेदर लगा देते हैं, चाहे तो आप इफ लगा लीजिए। पास्ट इंडेफिनिट में, रिपोर्टिंग में पास्ट में तो चेंज होगा, पास्ट परफेक्ट में जाएगा, तो सब्जेक्ट तो मुझे चाहिए, ये चेंज होगा किसके अकॉर्डिंग, मनीष के अकॉर्डिंग। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ही हैड, सी का थर्ड फॉर्म चाहिए हमें, क्या हो जाएगा, सीन आवर फर्स्ट पर्सन, कौन है सर, आई, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, माई काउ। नेक्स्ट क्या द फादर, द फादर भी कहते हैं, फादर सेड टू मी, तो हो जाएगा फादर आस्क्ड मी इफ, आपका टेंस चेंज होगा, चेंज होगा सर, सब्जेक्ट हमारा यू, सॉरी बनाना है मुझे, तो ये आपका यू किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, लिसनर के अकॉर्डिंग, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आई, तो ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में तो जाएगा किसमें, पास्ट में, तो जाएगा आई के साथ, आई के बाद हो जाएगा क्या, हैव, हैव की हमें चाहिए सेकंड फॉर्म, तो हैव के second form had any problem, problem, ठीक है। नेक्स्ट में कह रहा है the teacher said to his, his student, तो यहाँ से यहाँ तक चेंज कर लेते हैं। The teacher, the teacher asked his students, students, उसका हो जाएगा इफ, आपका ये चेंज होगा, टेंस चेंज होगा, क्योंकि आपका रिपोर्टिंग अब किसमें है, पास्ट में, लेकिन पहले तो हमें इसको चेंज करना है किसके अकॉर्डिंग, स्टूडेंट के मुताबिक। ये आपका कॉमन नाउन है तो कॉमन नाउन के मुताबिक हम क्या ले लेंगे, लेकिन याद रखना ये प्लूरल को दिखा रहा है तो हम यहाँ पे क्या लेंगे, दे। अब देखिए ये जाएगा इसके अकॉर्डिंग हिज होना चाहिए, लेकिन प्लूरल है इस वजह से हम क्या करेंगे, इसको दे लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोग डिटेल में बात करेंगे कभी, कभी इस सेपरेट वीडियो में आगे, ठीक है। तो इसे मैं कैन को बदलना होगा किसमें, कुड में, क्योंकि भाई सभी से बोला गया है ना। दिस को बदलना किसमें, दैट में। बाकी क्वेश्चन तो आपका ऐसे ही रहेगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करना। एक गलती हो रहा है, आंसर नहीं लिखा गया यहाँ पे, ये आपका कुड आंसर यहाँ लिख लीजिए, यहाँ पे आंसर।
तो चलिए आज, आज का जो है लास्ट जो क्वेश्चन है वो आपके सामने बोर्ड पे लिखे हुए हैं, इनको चेंज करते हैं, उसके बाद हम लोग वीडियो को एंड करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगली क्लास हम लोग नेक्स्ट डे देखेंगे। आगे का जो पार्ट है उसके बाद से हम लोग देखना शुरू करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Shivani said to me did you need money, तो सर हो जाए क्या, शिवानी आस्क्ड मी हो जाएगा सर इफ, टेंस को चेंज करना है लेकिन पहले हमें सब्जेक्ट बनाना होगा, मी के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो हो जाएगा आई, पास्ट इंडेफिनिट तो हो जाएगा हैड, हमें चाहिए थर्ड फॉर्म तो नीडेड मनी। नेक्स्ट वन कह रहा है ही सेड टू मी, तो हो जाएगा sir he asked me, if change होगा लिसनर के अकॉर्डिंग मी है तो हो जाएगा आई। अगर यू के साथ विल लगा हुआ है, अगर यू के साथ विल लगा हुआ है तो आई के साथ क्या आएगा शैल, ठीक है, तो हो जाएगा आपका शुड। और थर्ड फॉर्म तो चाहिए नहीं, मैं सही है, बारो द फोन, बाकी सेंटेंस सही है अपने आप में। नेक्स्ट वन देखिए मदर सेड टू मी, तो इधर हो जाएगा आपका mother, mother asked me if, तो ये आपका क्या है यू, किसके अकॉर्डिंग, लिसनर के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा आई। तो डिड जो है हमारा क्या है, डिड हमारा पास्ट इंडेफिनिट है, डिड हमारा पास्ट इंडेफिनिट है, इसे ले जाएंगे किसमें, पास्ट परफेक्ट में, तो हो जाएगा हैड। ये तो हमारी हेल्पिंग वर्ब है, ये ईट जो है हमारा सेकंड फॉर्म बनेगा, सेकंड फॉर्म तो थर्ड फॉर्म बनेगा, तो क्या हो जाएगा ईटन। अब याद रखिए एनीथिंग जो है ना, एनीथिंग जो है जब निगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव तो एनीथिंग लगाते हैं, लेकिन अगर पॉजिटिव है अफर्मेटिव है तो हम समथिंग लगाते हैं। तो I had eaten something, something last का द प्रीवियस, द प्रीवियस नाइट हो जाएगा, द प्रीवियस नाइट। लास्ट देखते हैं आई सेड टू हिम, तो हो जाएगा अब क्या, I asked him if, if तो ये आपका क्या है, आपका यू है, यू किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, लिसनर के मुताबिक, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आ, हो जाएगा आपका ही, ये आपका पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट में तो जाएगा किसमें, पास्ट परफेक्ट में जाएगा, तो इसकी पास्ट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब हैड। ये आपकी थर्ड फॉर्म बनाएंगे क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ये भी थर्ड फॉर्म यहाँ पे है। हैड क्या मतलब जो है हैव की फुल फॉर्म, ये हैव हैड और हैड से बनाइए, हैव मतलब यहाँ पे लेना है फिर खाना कह सकते हैं, ठीक है। तो इस ही हैड यहाँ पे जो है टेकन का रोल अदा कर रही है, तो ही हैड ये हेल्पिंग वर्ब हो गई, ये आपकी मेन वर्ब हो गई। योर चेंज होगा किसके अकॉर्डिंग, लिसनर के अकॉर्डिंग, सॉरी हाँ लिसनर के अकॉर्डिंग, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हिज टी। तो इस तरीके से आपका सेंटेंस हो जाएगा I asked him if he had had his tea, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। Thanks for watching.